Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं access modifiers in Java. Very very important for the interview purpose, right. चलिए हम डेफिनेशन बात करते हैं, फिर हम बात करेंगे इसके टाइप्स पे विथ एग्जांपल, राइट। देखो, access modifiers बेसिकली यूज क्यों करते हैं? लिमिटेशन सेट करने के लिए, मेथड का, कंस्ट्रक्टर का या फील्ड का, ये सब जो है ना हमारा, इसको हम लोग बेसिकली एक्सेस लिमिट कर सकते हैं कि दूसरे क्लास में यूज करने देना है या नहीं देना है, ठीक है ना। चलिए, तो मैंने डेफिनेशन लिखा है यहाँ पे, access modifiers are keywords that specify the visibility of a class, method, field और कंस्ट्रक्टर। क्लियर है ना? Access modifiers limits the access of a class, constructor, data member and method in other class. यही तो चीजें मैंने अभी आपको बताया, लिमिटेशन सेट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है ना। अब बेसिकली ये होते हैं, there are four access modifiers in Java: public, private, protected, default, and then non access modifiers भी होता है Java में, याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया इंटरव्यू में। तो बेसिकली नॉन access modifiers कितने होते हैं, क्या काम है उसका, तो ये सारा चीजें पूछा गया। तो नॉन access modifiers में आपका आ गया final, static, abstract, transient, synchronized, native, volatile, ठीक है। ये सब जो कीवर्ड्स हैं ये नॉन access modifiers कहलाता है। वी विल डू प्रैक्टिकल, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Public, ठीक है। Public के बाद, अ, Private, Protected, Default, उसके बाद हम लोग नॉन एक्सेस मॉडिफायर भी वन बाय वन कवर करेंगे with example, don't worry about that, ठीक है। तो Public बात करते हैं हम लोग पहले, ठीक है। तो Public, देखो Public का क्या मतलब होता है, देखो वर्ड से ही क्या लग रहा है आपको, Public मतलब कि इसको जो हम अगर जब Public बता दिए किसी मेथड को, किसी क्लास को, तो कहीं पे भी इसको यूज किया जा सकता है, एक्सेस किया जा सकता है, है ना। तो Public, देखो डेफिनेशन लिखा है मैंने, public access modifier is use to control the visibility of a classes, methods, variables and constructors. Clear है? When a member, member मतलब आप यहाँ पे जैसे मैंने लिखा है क्लास, मेथड, वेरिएबल और constructor is declared as public, it means that the member is accessible from any other class. Clear है point? Whether they are in the same package or different package. ठीक है, अगर जहाँ Public हम डिक्लेयर कर दिए, चाहे वो सेम पैकेज में हो या अदर पैकेज में, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कहीं पे भी एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। चलिए हम एग्जाम्पल बात करते हैं, हम लोग प्रैक्टिकल डिस्कस करेंगे one by one, practical proof होनी चाहिए, है ना। चलिए, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक फाइल बना लेता हूँ। फाइल का नेम दे दिया मैंने यहाँ पे एक्सेस डॉट Java, कुछ भी दे सकते हो, एक्सेस डॉट Java, ठीक है। चलिए हम एक क्लास बना लेते हैं, क्लास का नेम दे दिया मैंने एक्सेस डेमो, ऐसा कुछ दे दिया क्लास का नेम, कुछ भी दे सकते हो, ठीक है। देन मेन मेथड। चलिए अब यहाँ पे देखो मैं आपको एक वेरिएबल है इंट टाइप का ए इक्वल टू टेन, अब मुझे इसको एक्सेस करना है, ठीक है। तो आपको पता है किस टाइप का वेरिएबल ये है, इंस्टेंस, इंस्टेंस वेरिएबल, जिसको हम लोग बोलते हैं नॉन स्टैटिक वेरिएबल, ठीक है। अब इसको बेसिकली एक्सेस करने के लिए आपको क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, याद रखना, ठीक है। तो ए डी कुछ भी रेफरेंस वेरिएबल ले सकते हो आप। देन हमने यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना लिया, क्लियर है point. Then system dot out dot print L N. Then मैंने यहाँ पे क्या किया भाई, मैंने यहाँ पे इसको ए डी डॉट ए को एक्सेस कर लिया, क्लियर है पॉइंट। तो ये क्या करेगा भाई, इसकी वैल्यू प्रिंट हो जाएगा, ठीक है ना। अभी मैंने यहाँ पे Public नहीं बताया, ठीक है। चलिए देखते हैं एक्सेस होता है कि नहीं। ये ऑलरेडी मैं बता दिया हूँ आपको ये वेरिएबल में, ठीक है। वेरिएबल, वेरिएबल वाले वीडियोस में हमने कवर किया है ये सारी चीजें। तो चलो हम आज एक्सेस मॉडिफायर डिटेल्स में देखने वाले हैं। तो सी डी डेस्कटॉप पे चले जाएँगे, डेस्कटॉप पे मेरा फोल्डर है, सी डी Java नाम का फोल्डर है, Java में चले गया, Java C then access dot Java मेरा फाइल का नेम है, तो कंपाइल्स फाइन। क्लास का नेम है एक्सेस डेमो। चलिए तो देखो यहाँ पे टेन आपका एक्सेस हो गया, क्लियर है पॉइंट। और यहाँ पे मैं इसको Public बता देता हूँ, तो देखो Public बता दिया तो पर भी एक्सेस कर सकते हो। देखो सेम क्लास के अंदर है, कंपाइल्स फाइन, देखो क्लियर है पॉइंट, डन, कोई डाउट। चलिए ये एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है आपका, मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। दो तीन एग्जाम्पल हम डिस्कस करते हैं, देखो। देन नेक्स्ट मैं क्या करता हूँ, ये जो है आपका एक क्लास के अंदर है, है ना। अब ये चीजें मैं हटा रहा हूँ, हटा दिया। यहाँ पे मैंने बता दिया Public ऐड नाम का, Public वॉइड रिटर्न टाइप बता दो, देन रिटर्न टाइप और मेथड का नेम दे दो यार ऐड, क्लियर है। इसके अंदर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ भाई, system dot out dot print L N, ठीक है, ए प्लस बी करता हूँ, और A plus B, A plus sorry sorry sorry, यहाँ से ये हटा दो, सेमी कॉलन बाहर, और ए बी में वैल्यू भी दे दो, है ना। तो ये लोकल वेरिएबल है, ए इक्वल टू टेन और बी इक्वल टू ट्वेंटी दे दिया, ठीक है, क्लियर है। अब ये देखो किस फोल्डर के अंदर है, Java नाम के फोल्डर के अंदर, तो ये क्लास के अंदर है, डिफरेंट क्लास में इसको यूज करके देखते हैं हम लोग। क्लास का नेम दे दिया टेस्ट, और मेन मेथड हमने बनाया और मुझे एक्सेस करना है इस क्लास की मेथड को। तो हम क्या करेंगे भाई बताओ, हम इसका ऑब्जेक्ट बना लेंगे, है ना। Access AD equal to new access demo and then AD dot add, ठीक है। अब हम देखो यहाँ पे इसको कंपाइल करते हैं, देखते हैं क्या आता है एरर। देखो यहाँ पे नो एरर एंड then हम इसको चलाते हैं तो यहाँ पे क्या आ रहा है, क्लास का नेम तो मेरा चेंज हो गया है भाई, क्लास का नेम हो गया है टेस्ट। देखो यहाँ पे थर्टी आ रहा है। क्लियर है पॉइंट? अगर जहाँ हम Public बता देते हैं तो आप within a same package different class में यूज कर सकते हैं। देखो एक ही पैकेज के अंदर है, ये क्लास अलग है, ये क्लास अलग, मतलब ये आपका एक्सेस डेमो के अंदर है, ये टेस्ट के अंदर मैंने इसको एक्सेस किया, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? डन। तो ये अगर जब मैं Public नहीं बताता हूँ तो ये देखो सेम पैकेज के अंदर ही हूँ। तो चलिए हम यहाँ पे फिर से इसको कंपाइल कर लेते हैं एक बार। कंपाइल, देखो यहाँ पे कंपाइल किया, चलाए तो पर भी चलेगा, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट, याद रखना, ठीक है। अब मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब बात करते हैं अलग पैकेज के अंदर, ठीक है। ये तो आपका सेम क्लास के अंदर था, मतलब सेम पैकेज के अंदर डिफरेंट क्लास में हमने यूज किया है ना। अब मैं क्या करता हूँ, ये चीजें, ये वाली चीजें मैं इसी में रहने देता हूँ, ये वाला चीजें अलग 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 देने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो मैं एक यहाँ पे माई पैक नाम का फोल्डर है, तो उसी फोल्डर में मैं क्या कर लेता हूँ, एक सेव कर लेता हूँ फाइल। फाइल का नेम दे दिया डेमो डॉट Java और इसको हमने इसके अंदर सेव कर लिया। चलिए डेमो डॉट Java के अंदर हमने इसका नेम भी डेमो ही दे दिया। देखो क्लियर है पॉइंट। और इसके अंदर हमारा क्या है भाई, ये हमारा एडिशन परफॉर्म कर रहे हैं। Public बता दिया, क्लास को भी Public बताना पड़ेगा, ठीक है ना। चलिए अब ये जो है आपका माई पैक के अंदर, डिफरेंट पैक के अंदर है, पैकेज के अंदर, ठीक है। तो माई पैक है मेरा पैकेज का नेम, तो आप यहाँ पे बता दो package my pack, my pack के अंदर है, ठीक है। अब एक्सेस के अंदर आता है, इस क्लास का नेम क्या है, टेस्ट। अब यहाँ पे इंपोर्ट करो, import my pack dot demo, ठीक है। देखो यहाँ पे हमने बना लिया। अब इसका क्या करना पड़ेगा भाई, डेमो का ऑब्जेक्ट बनाएँगे और यहाँ पे डेमो का ऑब्जेक्ट बना के हम ऐड को कॉल करेंगे, ठीक है। रेफरेंस वेरिएबल यही रहने दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब तो डिफरेंट पैकेज में हो गया, लेकिन मैंने Public बता रखा है तो एक्सेस तो कर सकते हैं भाई, यही तो Public का काम है, Public access modifier का, ठीक है। चलिए कंपाइल करते हैं एक बार। कंपाइल्स फाइन। क्लास का नेम है आपका यहाँ पे टेस्ट। चलिए देखिए थर्टी आ रहा है ना, देखो क्लियर है पॉइंट। तो या तो आपका सेम पैकेज में हो या डिफरेंट पैकेज में हो, या सेम क्लास में हो या डिफरेंट क्लास में हो। अगर जहाँ Public बता दिया है तो आप कहीं से भी उसको एक्सेस कर सकते हो। क्लियर है पॉइंट। ये है example number third. I hope clear है, है ना। चलो ये नोट्स मैंने यहाँ पे बना रखा है, किसी को चाहिए होगा तो अपना मेल आईडी कमेंट सेक्शन में शेयर कर देना, मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, कई बार पूछा गया है ये, ठीक है। अब अगर जहाँ Public हम बना देते हैं ना, तो नेक्स्ट एग्जांपल आप इसको दूसरे सब क्लास के अंदर भी यूज कर सकते हो, ठीक है ना। देखो थर्ड नेक्स्ट एग्जांपल एक और देख लो आप, ठीक है ना। तो मैं क्या करता हूँ, ये एक हमारा इसको हटा देता हूँ, ये हटा दिया मैंने, ठीक है, क्लियर है। और ये वाला जो कोडिंग है इसको मैंने यहाँ से, हम्म, इस वाले को यहाँ से क्या कर लेता हूँ, कट कर लिया, ठीक है, क्लियर है। और एक्सेस वाले यहाँ पे एक्सेस डॉट Java के अंदर पेस्ट कर दिया, ठीक है। और इस क्लास को यहाँ पे मैंने बता दिया डेमो, और डेमो के अंदर ये है, ये क्लास क्लोज है। और यहाँ पे मैंने सब क्लास मतलब एक्सटेंड कर लेता हूँ इसको, ठीक है ना। एक्सटेंड किया डेमो को, ठीक है, डेमो को एक्सटेंड किया। अब मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाऊंगा टेस्ट का, क्योंकि हम इसको एक्सटेंड कर चुके हैं। तो ये सब क्लास के अंदर आपका यूज होता है कि नहीं देख लो, सब क्लास के अंदर भी आप एक्सेस कर सकते हो, याद रखना। इसका रेफरेंस वेरिएबल कुछ भी दे दो, टी वन दे दिया, चाहे आप डी रहने देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। रेफरेंस वेरिएबल कुछ भी बना सकते हो। तो हमने यहाँ पे Public बता रखा है, ठीक है ना, क्लियर है पॉइंट। चलिए हम चलाते हैं इसको। तो हमारा फाइल का नेम है एक्सेस डॉट Java, देखो, और जो हमारा मेन मेथड है वो टेस्ट के अंदर है आपका, टेस्ट मतलब कि सब चाइल्ड क्लास है आपका, ठीक है। चलिए कंपाइल करते हैं, देखो यहाँ पे क्लियर है, आउटपुट आ रहा है। तो मैं यहाँ पे मैसेज दे देता हूँ ताकि आपको थोड़ा क्लियर भी आ जाए, ऐसा ना लगे प्रीवियस ही आउटपुट आ रहा है। The sum is, and then मैं इसको यहाँ पे कॉन्कैट कर देता हूँ। चलिए ठीक है, ये है आपका डेमो क्लास के अंदर, और ये चाइल्ड जो सब चाइल्ड क्लास है टेस्ट, जिसको, जिसमें हमने क्या किया, डेमो को एक्सटेंड किया, ठीक है। तो जो टेस्ट क्लास है ना, ये एक्सेस कर सकता है इस मेथड को, ठीक है। और Public मैंने बता रखा है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं, मैसेज आपका आना चाहिए अब। देखो the sum is thirty, clear है पॉइंट, I hope clear है। तो दो चार एग्जाम्पल काफी है, है ना।
Public access modifiers. I hope सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, प्रैक्टिकल करोगे तभी क्लियर होगा, ठीक है ना। इसको नोट कर लो, कई बार इंटरव्यू में पूछा गया है, ठीक है ना। तो आज हमने डिस्कस किया पब्लिक एक्सेस मॉडिफायर्स के बारे में, ठीक है ना। एंड एक्सेस मॉडिफायर्स होता क्या है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्राइवेट देखेंगे with example, then protected, default, then non access modifier भी कवर करेंगे, ठीक है ना, विथ एग्जाम्पल। आप इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, ठीक है। एंड लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.